आपको बताएं वजीराला सिंद मुरादली शाह ने पोस्ट बजट कांफरेंस की और विफाक से 239 अरब रुपे कम मिलने का शिक्वा किया पैसे कम मिलने को डाका ना कहा जाए तो क्या कहा जाए विफाक ने नाएहली चुपाने के लिए सब करोना पर डाल दिया लेकिन मानने को तैयार नहीं एफबी आल को भी करोना का बहाना मिल गया जीडीपी की आदाद और शुमार जांचने के लिए सुमों के पास वसाइल नहीं बुराद अली शाह के मजीद कहा 23 मार्श को हमने लॉंगडाउन का एलाम किया वजिर आसम खुश नहीं थे दूसरी तरफ कहते हैं जल्दी फैसले लेकर अपने मुल्क को बचाया इन सी सी की जो हमारे मीटिंग होती है हर मीटिंग के मिनिट्स लेके आया हूँ कि जो बाते मैंने मानी है मेरे पास हर मीटिंग का प्रूफ मौजूद है कि क्या मेरी डिमांड रही है इमरान खान तो पहले दिन से कह रहा है कि लॉकडाउन नहीं होना चाहिए सब मर जाएंगे लेकिन उसने भी तो लॉकडाउन माने हैं न सारे कल ये इल्जाम लगा कि मुराद अलीशा ने लॉकडाउन किया बाकी सूबों ने मेरे से पूछे बगयर कर दिया भाई ये न सी से की मीटिंग तो आप प्रिजाइड करते थे इंटरनाशनल बॉर्डर पे हमारा टंट्रोल नहीं है किस ने किया आप अपने फैसलों से मुकर तो ना जाएं मैंने 13 मार्च को का कि सब फ्लाइड्स बंद कर दो 13 मार्च को बात नहीं मानी गई 17 मार्च को फैसला है मैंने तो नहीं किया नहीं आपने बड़ी असानी से मुराद अलीश और बाकी चीफ मिनिस्टर पे लजाम डाल दिया ये फैसला कौन से चीफ मिनिस्टर नहीं किया 23 मात से हमने लॉक डाउन का एलान किया वजीर आजम उस एलान से कुछ नहीं थे आज तक कह रहें एक तरफ खुश नहीं भी है और दूशी तरफ ये भी कहते हैं कि हमने जल्दी फैसले लेके और अपने मुल्क को बचाया वजीर आजम के ऐसित से रहा है उसका मैं पाबंद नहीं हूँ जो फैसला आप करते हैं उसका मैं पाबंद हूँ तोटल हमें कहा गया है कि आपको 606 अरब रुपए मिलेंगे फैडल गर्वर्मन्ट से इस साल जो कि आज 135 अरब ते गया है नहीं दो सो उनतीस अरब रुपए मैं इसको दो सो उनतीस अरब रुपए का डाका नहीं कहूं तो क्या कहूं